Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ अंगूर की लौंजी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही आसान है इसे बनाना। बस आप सीज़न एंड होने से पहले बना लीजिए और पूरे साल अंगूर के फ्लेवर का मज़ा लीजिए। मैं इसे गुड़ में बनाई हूँ। आप चाहे तो इसे चीनी में ही बना सकते हैं, लेकिन गुड़ हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, इसलिए मैं इसे गुड़ में ही प्रिपेयर करी हूँ। देखिए कितनी अमेजिंग बनी है। बस आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर कांच की किसी एयर टाइट बॉटल में भरकर रख लीजिए और पूरे साल आप इंजॉय कर सकते हैं। आप इसे रोटी पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए आइए बनाते हैं आज अंगूर की लौंजी। तो यहाँ पे मैं फ्रेश अंगूर ली हूँ, इसे दो भागों में हमने काट लिया है और फिर इसे हम घी में तैयार करेंगे। तो बस एक छोटी चम्मच हमने यहाँ घी ऐड किया है और उसके साथ ही उसमें हमने जीरा, सौंफ और कलौंजी ऐड कर दिया है। इसे वन बाय फोर टेबल स्पून तीनों चीज़ें आप ऐड कर दें। उसके साथ ही एक तेज़पत्ता और इस सब के पकने के साथ ही हम इसमें अंगूर ऐड कर देंगे और अंगूर को सॉफ्ट होने के तक हम पकाएंगे। आप इसी तरह इसे घी में बनाएं। घी के साथ अंगूर की लौंजी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इसके साथ हमने नमक ऐड कर दिया है, जिससे कि अंगूर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ आप बिल्कुल इक्वल अमाउंट में नमक और काला नमक ऐड कर दें, जिससे अंगूर का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। और अच्छे कलर के लिए यहाँ one by four table spoon हल्दी और one by four table spoon Kashmiri red chilli powder add करी हूँ। रेड चिली पाउडर ऐड करने से इसमें मीठे का अच्छा बैलेंस हो जाएगा और थोड़ा तीखा भी लगेगा और कलर भी बहुत ही खूबसूरत सा हमारे लौंजी का आएगा। फाइनली मैं इसे गुड़ में ही बनाने वाली हूँ, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप इसे गुड़ में बनाना नहीं चाहते हैं तो आप इसे शक्कर में भी बना सकते हैं। मैंने देखिए अंगूर को एक जगह कर लिया और इक्वल अमाउंट में शक्कर या फिर गुड़ ऐड कर लें। यहाँ पे मैं गुड़ ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल इक्वल क्वांटिटी में हमें लेना है। जितना आपका ग्रेप्स था उतना ही हमें गुड़ भी लेना है। और फिर इसे हमें बिल्कुल गाढ़ा होने तक पकाना है। पहले गुड़ मेल्ट होगा, फिर धीरे-धीरे गुड़ जब गाढ़ा होगा जब तक हमें इसे पकाना है। देखिए अभी गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है और अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है। अगर आप गुड़ को गाढ़ा होने तक पकाएंगे और उस तरह लौंजी बनाते हैं ना, तो फिर आपकी बहुत ही लॉन्ग लाइफ होगी लौंजी के साथ ही हमने इसमें one by four table spoon भुना जीरा पाउडर और one by four table spoon Garam Masala powder ऐड कर दी हूँ, जिससे हमारा लौंजी बहुत ही मस्त फ्लेवर वाला बनकर तैयार होगा। बिल्कुल स्पाइसी चटपटी इतनी अच्छी टेस्टी बनेगी ना कि आप इसे किसी पराठे या फिर प्लेन रोटी के साथ भी या प्लेन पराठे के साथ भी बहुत ही मज़े लेकर खाओगे। आप घर की ना कोई भी जैम या चटनी या फिर सॉसेस वगैरह खाना भूल जाओगे जब इस तरह से लौंजी अंगूर की बनाकर खाओगे तो। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। है चाहे आप इसे बच्चे की लंच बॉक्स में भी दे सकते हो या फिर अपने ऑफिस के लिए भी ले जा सकते हो। अभी किसी भी स्टफ़ पराठे के साथ बहुत ही मज़े की लगती है। तो आप एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और हमारा यह आइडिया और हमारी यह रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो देखिए हमारी होममेड अंगूर की लौंजी कितनी मस्त बनकर तैयार हुई है। एक बार ज़रूर बनाइए और इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए। तो यकीन कीजिए आप बाहर की जैम, सॉस, चटनी सब कुछ भूल जाएंगे और इस हेल्दी अंगूर की लौंजी को ही हमेशा प्रीफर करेंगे। देखिए कितनी माउथ वाटरिंग दिख रही है। चलिए फटाफट हमारे इस वीडियो को खूब सारा प्यार दीजिए, लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you.